हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI EDUSHALA में। जैसा कि आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश SCVT का जो रिज़ल्ट था वो आपका 5 जनवरी 2023 को आ चुका था। सभी छात्रों ने अपना रिज़ल्ट चेक कर लिया होगा। कुछ छात्र ऐसे भी हैं जो अभी तक अपना रिज़ल्ट चेक नहीं कर पाए हैं। तो हमने अपने दो वीडियो के माध्यम से दो तीन वीडियो भी बनाया था इसके रिगार्डिंग में, उसके माध्यम से आप सभी को बताया था कि जो भी रिज़ल्ट है वो आपके कॉलेज के पास अवेलेबल है। कॉलेज के लॉगिन से आप उसको जाके कॉलेज में आप अपने टीचर से, क्लास टीचर से संपर्क करके आप अपना रिज़ल्ट देख सकते हैं, क्योंकि जो कॉलेज के लॉगिन पे फॉर्म सी अवेलेबल होता है वहीं पे रिज़ल्ट अभी तक आया था, और जो SCVT में स्टूडेंट लॉगिन में अवेलेबल होता है वो अभी तक नहीं आया था। और 2021 के छात्र का उसमें अभी तक ऑप्शन शो नहीं कर रहा था कि 2021 के छात्र उसमें कैसे अपना रिज़ल्ट देखें, उनका सेशन ही नहीं शो कर रहा था। तो उसी के रिगार्डिंग में ये वीडियो है कि 2021 का जो छात्र है उनका भी अब शो होने लगा है, वो भी अपना रिज़ल्ट अब डाउनलोड कर सकते हैं। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट राज्य व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश UP SCVT के वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। पर्सनल अपना खुद से आप डाउनलोड कर सकते हैं। मार्कशीट, सर्टिफिकेट जो भी आपको डाउनलोड करना हो, अलग-अलग सेमेस्टर हो, ईयर हो, कॉन्सोलिडेटेड, सभी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसी के बारे में ये वीडियो है, हम पूरा डिटेल में आपको डिस्कस करेंगे, बताएंगे कि कैसे आप अपना मार्कशीट डाउनलोड कर सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को हिट कर दे, जिससे जो भी नई अपडेट हो वो आप सभी तक पहुंचती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखेंगे कैसे आप अपना सर्टिफिकेट मार्कशीट डाउनलोड कर सकते हैं। इसे डाउनलोड करने के लिए आपको SCVT UP के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, या तो आप उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से उसको जाके क्लिक करके आप इसके वेबसाइट पे पहुँच सकते हैं। तो उसके बाद आप जैसे ही वेबसाइट ओपन करेंगे तो आपका इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। इसमें आपको लिखा है नोट में कि 2015 के बाद जो भी स्टूडेंट एडमिशन लिए हैं उन्हीं का इसमें डिटेल अवेलेबल है, वो अपना मार्कशीट सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। ये है सबसे पहले आपको ट्रेनी रजिस्ट्रेशन। तो जो लोग अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं, जो नए सत्र के हैं 2021 के, उनका डेटा ही अभी सही नहीं हो रहा था, तो शो नहीं हो रहा था, तो वो अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए हैं, तो उनको अपना रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो सबसे पहले ट्रेनी रजिस्ट्रेशन में आपको अपना सत्र डालना पड़ेगा, रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ। तो ये तीनों डिटेल आप फिल करेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे सेशन। जैसे देखिए आप यहाँ पे यहाँ पे देख पा रहे हो कि 2020 तक दिख रहा था पहले, 2021 नहीं दिख रहा था, तो 2021 अब अपडेट हो गया है। अब यहाँ से आप इसको क्लिक कर सकते हैं। जो नए छात्र हैं 2021 में एडमिशन लिए थे वो यहाँ पे क्लिक कर देंगे, अपना रोल नंबर यहाँ पे फिल कर देंगे। उसके बाद आप अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी डेट ऑफ बर्थ होगा। सेलेक्ट करने के बाद आप इसको वैलिडेट करेंगे। तो जैसे ही वैलिडेट करेंगे आपका पूरा डिटेल, फ़ोटो, आपका नाम, father's name, date of birth, email ID, Aadhaar, ये सभी डिटेल आ जाएगा। तो वो सभी डिटेल आ जाएगा, तो आप उसको चेक कर लीजिएगा।
जो स्टूडेंट पहले से रजिस्टर्ड है वो यहाँ पे क्लिक करेंगे, registered user click here to log in. तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है जो पहले से रजिस्टर्ड स्टूडेंट है। तो यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपका इसमें बस डिटेल पूछेगा कि आपका रोल नंबर क्या है और आपने पासवर्ड जो क्रिएट किया था उससे आप लॉगिन कर लेंगे तो आपका वो प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो जो नए कैंडिडेट है वो फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके अपना पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो चलिए एक स्टूडेंट का डिटेल फिल करके हम आपको दिखाते हैं आगे का प्रोसेस कैसे करेंगे। जैसे ही आप वैलिडेट करेंगे तो इस तरह का आपका पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपका इंस्टीट्यूट का नाम, trade, student name, father's name, mother's name, ये सभी डिटेल आपको हो जाएगा। Date of birth, roll number, registration number, gender, mobile number, address और आधार नंबर और लास्ट में आपका फ़ोटो हो जाएगा। तो ये सभी डिटेल, अगर आपका आधार नंबर गलत है तो आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं, इसको आप नया से इंटर करके नेक्स्ट करेंगे। अगर सही है तो यही रहने दीजिएगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर दिया रहेगा, ये मोबाइल नंबर पे आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा जैसा कि ऊपर में दिया गया है। तो एक ओटीपी आएगा तो उस ओटीपी को आप यहाँ पे इंटर करेंगे। जय पहले जनरेट ओटीपी करेंगे, जनरेट ओटीपी करने के बाद आपका एक ओटीपी आ जाएगा। तो उसको क्या करना है, जैसे ही हम जनरेट ओटीपी किए तो आपका यहाँ पे एक ओटीपी आ जाएगा। तो ओटीपी आपके मोबाइल पे नंबर पे आएगा, वो ओटीपी आप यहाँ इंटर करेंगे। उसके बाद आप अपने मन से कोई भी पासवर्ड जिसमें एक नंबर होना चाहिए, एक कैरेक्टर होना चाहिए, एक सिंबल होना चाहिए, ये सभी बना के मिक्स करके आपको एक पासवर्ड बनाना है। वो पासवर्ड यहाँ भी और यहाँ भी दोनों जगह इंटर करके आपको सबमिट करना है। ओटीपी इंटर करने के बाद आप जैसे ही सबमिट करेंगे आपका लॉगिन सक्सेसफुली दिखा देगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको अब लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन में आपका रोल नंबर लगेगा और जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया वो पासवर्ड लगेगा और यहाँ पे आपको जो यहाँ कैप्चा दिया हुआ है वो इंटर करना पड़ेगा। तो रोल नंबर, पासवर्ड और कैप्चा इंटर करके आप इसमें क्या करेंगे, लॉगिन करेंगे। ये आपका नीचे में लॉगिन का बटन दिया और लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपका लॉगिन हो जाएगा। इस तरीके से आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। लॉगिन जैसे ही करेंगे तो आपका इस तरीके का प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। प्रोफाइल में आपका ऊपर में नाम और फ़ोटो दिखेगा, यहाँ भी आपका फ़ोटो दिखेगा। उसमें आप ये SCVT डैशबोर्ड दिख रहा है। डैशबोर्ड के बाद आप नीचे जैसे ही स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा व्यू एंड मार्कशीट। यहाँ पे आपको ये व्यू एंड मार्कशीट दिख रहा है, view and download character certificate. ठीक है, इस तरीके से आपका जितना भी सर्टिफिकेट है सभी इसमें अवेलेबल है, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सर्टिफिकेट हो गया, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट हो गया, ये सभी इसमें अवेलेबल है। डुप्लीकेट मार्कशीट है, रिवाइज ई मार्कशीट है, कॉशन मनी जो आपने जमा किया था एडमिशन के समय वो आप रिटर्न लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको यहीं से अप्लाई करना पड़ेगा। Request for return of caution money, तो ये आप सभी प्रोसेस आप यहाँ से कर सकते हैं। अपना कैरेक्टर भी यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिविंग सर्टिफिकेट भी आपको यहीं से मिलेगा। तो ये सभी डॉक्यूमेंट आप जैसे ही मार्कशीट पे क्लिक करेंगे, ये मार्कशीट पे क्लिक हो गया तो आपका फर्स्ट ईयर का मार्कशीट होगा। यहाँ से इसको आप क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ आपका डाउनलोड हो जाएगा। तो आप इस तरीके से अपना मार्कशीट हो गया, मार्कशीट डाउनलोड कर सकते हैं। डैशबोर्ड पे जाने के बाद फिर से आपका यहाँ पे सर्टिफिकेट दिख रहा है, ये सर्टिफिकेट का लिंक है, तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपका व्यू सर्टिफिकेट आ गया। तो इस व्यू सर्टिफिकेट पे क्लिक करके आप अपना सर्टिफिकेट भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो जो भी नए स्टूडेंट है 2021 में जो एडमिशन लिए हैं उनका डिटेल अभी तक इसमें शो नहीं हो रहा था, तो जो अब शो होने लगा है 2021 के स्टूडेंट भी अपना लॉगिन करके इसमें डाउनलोड कर सकते हैं। तो वैसे सभी छात्र जो 2021 से पहले के भी है वो भी अब डाउनलोड कर सकते हैं, इक्कीस वाले छात्र भी अपना इसमें डाउनलोड कर सकते हैं। सर्टिफिकेट हो गया, मार्कशीट हो गया, कॉशन मनी के लिए एप्लीकेशन जो हुआ आपको यहीं से फॉरवर्डिंग करना पड़ेगा, फिर कॉलेज में जाके संपर्क करके आप वहाँ से कॉशन मनी अपना जो इसी सभी प्रोसेस को फॉलो करते हैं आप भी अपना मार्कशीट और सर्टिफिकेट खुद के लॉगिन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अपना प्रोफाइल क्रिएट कर लीजिए, अपना जो एडमिट कार्ड है उसमें रोल नंबर दिया हुआ है, आपका डेट ऑफ बर्थ दिया हुआ है, उससे लॉगिन करके आप वैलिडेट कर लीजिए, आपका ओटीपी आ जाएगा। उसके बाद आप लॉगिन करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ इसी तरह की नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।